Welcome friends, भोली के part-2 में आपका स्वागत है। आइए स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं। A primary school for girls was opened in Bholi's village. भोली के गांव में एक प्राथमिक स्कूल लड़कियों के लिए खोला गया। The tehsildar came to perform its opening ceremony. इसकी जो ओपनिंग सेरेमनी थी, जो इसका उद्घाटन था, उसमें तहसीलदार जी आए थे। The tehsildar told Ramlal that he was a revenue official and the representative of the government in the village. तहसीलदार ने उनसे कहा रामलाल से कि आप यहाँ के राजस्व अधिकारी होने के नाते सरकार के गांव में प्रतिनिधि हो। So he must set an example to the villagers by sending his daughters to school. इसलिए उसे गांव वालों के सामने एक उदाहरण पेश करना चाहिए, उसकी लड़कियों को विद्यालय भेजकर। Ramlal did not have the courage to disobey the tehsildar. Ramlal में तहसीलदार की अवज्ञा करने की हिम्मत नहीं थी। He consulted his wife, but she refused to send the girls to school, saying that if girls went to school, who would marry them? उसने उसकी पत्नी से इस बारे में विचार विमर्श किया, लेकिन उसने मना कर दिया, ये कहते हुए कि जो लड़कियां स्कूल जाएंगी तो उनसे कौन विवाह करेगा। In the end she suggested to send Bholi to school. आखिर में उसने सुझाव दिया कि भोली को स्कूल भेज दिया जाए। There was a little chance of her getting married. उसकी शादी करने के भी बहुत कम चांस थे, बहुत कम संभावना थी। विद हर अगली फेस, क्योंकि उसका चेहरा अगली था, बुरा था, एंड लैक ऑफ सेंस, और उसमें बुद्धि की भी कमी थी। The next day Bholi was asked to go to school. अगले दिन भोली को स्कूल जाने के लिए कहा गया। भोली वॉज फ्राइटेंड, भोली डर गई। She did not know what a school was like. वो नहीं जानती थी स्कूल कैसा होता है। She remembered how a few days ago their old cow Lakshmi had been turned out of the house and sold. उसे याद आया कैसे कुछ दिनों पहले उनकी बूढ़ी गाय लक्ष्मी को घर से बाहर निकालकर बेच दिया गया था। She tried to make her hand free from her father's grip. उसने अपने पिता की पकड़ से खुद का हाथ फ्री करवाने की कोशिश की। New clothes had never been made for Bholi. भोली को कभी नए कपड़े नहीं पहनाए गए थे, कभी नए कपड़े उसके लिए नहीं बनाए गए थे। But today she got a clean dress which no longer fitted Champa. लेकिन आज उसे साफ ड्रेस मिली जो चंपा की बिल्कुल फिट नहीं आती थी।
She was even bathed and oil was rubbed into her dry and matted hair. आज उसे अच्छी तरह नहलाया गया और उसके सूखे हुए बालों में ऑयल यानी तेल भी लगाया गया। Only then she begin to believe that she was being taken to a place better than her home. तब जाकर उसे भरोसा हुआ कि आज उसे घर से भी कोई उचित जगह है, स्थान है जहां पर ले जाया जा रहा है। इस पार्ट का क्वेश्चन पहला, Why did the tehsildar come to Ramlal's village? Ramlal के विलेज में तहसीलदार क्यों आया था? What did he ask Ramlal to do? उसने रामलाल से क्या करने के लिए कहा? Why did Ramlal agree to send his daughters to school? Ramlal उसकी बेटियों को स्कूल भेजने को क्यों राजी हो गया? इसमें तीन क्वेश्चन है, इसका हमने एक ही आंसर बनाया है। ये आपको पहली line, the tehsildar came to perform, यहां से लेकर और आपको ये पहले का आंसर यहां तक लिख देना है, यहां से लेकर यहां तक पहले का आंसर लिखना है। Question number two, what was Ramlal status in the village? जो गांव था उसमें रामलाल की कैसी स्टेटस थी, कैसी छवि थी? इसके लिए आपको इसी में से पहले में से आंसर निकाल लिया हमने। ये लाइन यहां से लेकर यहां तक लिखना है, बस ही की जगह आप रामलाल लिख देना। Question number three, why was Bholi sent to school? Bholi को स्कूल क्यों भेजा गया? ये क्वेश्चन नंबर थ्री, इसका आंसर आपको लिखना है। इसके लिए यहां से लेकर आपको लिखना है आंसर थ्री का, यहां से लेकर और यहां तक लिखना है। ध्यान से समझे, यहां से लेकर यहां तक लिखना है। साथ ही फिर आपको ये लाइंस प्लस करनी है यहां से लेकर यहां तक। लेकिन जब आप ये आंसर लिखो तो यहां पर आप सी न लिखकर रामलाल्स वाइफ लिख देना, रामलाल्स वाइफ सजेस्टेड, और यहां तक लिख देना। ये क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। What was Bholi's reaction when her father asked her to go to school? Bholi की क्या प्रतिक्रिया थी जब उसके पिता ने उससे, उसे विद्यालय जाने को कहा था? तो इसका आंसर क्वेश्चन नंबर फोर का यहां से लेकर और आपको यहां तक लिखना है। वो अभी मैंने बताया था, उसने वो लक्ष्मी जो उनकी बूढ़ी गाय थी उसके बारे में सोचा और इस प्रकार वो काफी डर गई। ये आंसर आपको फोर्थ में लिखना है। Question number five, when did Bholi believe that she was being taken to a place better than her home? Bholi को कब ऐसा भरोसा हुआ कि आज उसे उसके घर से भी ज्यादा बढ़िया जगह पर ले जाया जा रहा है? ये तो हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव। इसी में प्लस है, how was she prepared for school? School के लिए उसे किस प्रकार तैयार किया गया?
इन दोनों का आंसर आपको लिखना है और ये आंसर आपको यहाँ से लेकर और यहाँ तक लिखना है। ये हमारे क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर हुआ। फ्रेंड्स, part-2 में भोले के आप लोगों को आज हमने पांच क्वेश्चंस और ये पूरे आंसर्स इसके कंप्लीट इसी पार्ट में से हो गए हैं, ताकि आपको अलग से याद ना करना पड़े। पार्ट 3 में आपसे फिर मुलाकात होगी। आप चैनल के साथ बने रहें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.